हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो फाइनली एग्जाम मंथ अब स्टार्ट हो गया है। आज फर्स्ट ऑफ फरवरी है, यानी कि 15 तारीख से जस्ट 14 डेज के बाद आप लोगों के बोर्ड एग्जामिनेशन शुरू होने वाले हैं। और सच कहूं तो बोर्ड एग्जामिनेशन एक बार शुरू हो जाए ना, फिर आप सब लोग दबा के मेहनत करते हो, यानी कि बहुत अच्छे से आप सब लोग मेहनत करते हो, पढ़ते हो दिन रात, आपको भी टाइम वेस्ट करने का मन नहीं करता, सोशल मीडिया पे टाइम पास करने का मन नहीं करता। उस एग्जाम का जो स्ट्रेस होता है ना, जो प्रेशर होता है कि हाँ यार 3 दिन बाद पूरा पेपर है, कैसे रिवाइज करें, उस टाइम कमजोर से कमजोर बच्चा जिसने साल भर तफरीबाजी करी है, पढ़ा नहीं है, वो भी एंड में बहुत अच्छे से मेहनत करता है, पढ़ाई करता है। बट प्रॉब्लम है नेक्स्ट 14 डेज की। I know school वाले क्लास अभी आप लोगों का वाइवा ले रहे हैं और बहुत सारी चीजें और भी होंगी, आपका फेयरवेल वगैरह सब कुछ चलेगा, बट ध्यान रखना बोर्ड एग्जामिनेशन क्लास आपको पिछले 15 साल से नर्सरी से आप प्रिपरेशन कर रहे हो क्लास, और फाइनली आप बोर्ड एग्जामिनेशन देने वाले हो क्लास ट्वेल्थ का। ये बहुत क्रूशियल टाइम है, प्लीज इसे किसी भी तरीके से वेस्ट मत करो। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस टाइम है क्लास आपकी प्रिपरेशन। तो आज मैं अगले 14 दिन की 14 डेज की STRATEGY बताऊंगा कि आपको इन 14 डेज में तो ये करना ही करना है। कोई STRATEGY आपने फॉलो की हो ना की हो, बट अगले 14 दिन की 14 डेज की STRATEGY आप जरूर फॉलो करना, चाहे आपने अपना सिलेबस पूरा खत्म कर लिया हो, रिवीजन कर रहे हो क्लास, या थोड़ा बहुत कुछ बचा। एवरी स्टूडेंट के लिए ये क्लास, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एंड तक ध्यान से समझना इसको, ठीक है। क्या करना है, सबसे पहली चीज मैं कुछ और बता देता हूं आपको। अदर जो सब्जेक्ट्स हैं आपके, लाइक जो आपका ईपी का पेपर है वो 15 तारीख को है, और बहुत सारे बच्चों का ईपी का पेपर नहीं है, बट हाँ थोड़े बहुत बच्चों का पेपर है। तो मैं उनसे कहूंगा कि लगभग 4 दिन पूरे तन मन धन से, पूरी शिद्दत से प्लीज आप ईपी को दे देना लास्ट 4 डेज। हिंदी का भी कुछ बच्चों का पेपर है लास्ट 4 डेज, और इंग्लिश जिसे आप कुछ समझते नहीं हो और सबसे कम नंबर आपके इसी में आते हैं, कम से कम अ वीक 7 डेज तुम्हें क्लास इंग्लिश की प्रिपरेशन करनी है, कम से कम 7 दिन लगाना है जी जान। उसके बाद आपके other subject mathematical, physical education, then class 18 तारीख से हमारा जो पेपर है वो आ जाएगा। आप समझना क्लास, अगर आपने अभी से अच्छे से प्रिपरेशन नहीं करी और गलती से भी इंग्लिश के एग्जामिनेशन के आसपास आप आ गए, आप 15 फरवरी तक आ गए, तो 15 फरवरी से आपको प्रेशर रहेगा अगले 7 दिन सिर्फ इंग्लिश पढ़ने का। तो ऑब्वियसली उसके बाद आप अकाउंट उठाओगे नहीं, इको नहीं उठाओगे, बीएसटी नहीं उठाओगे, इंग्लिश है, फिर उसके आगे पेपर चलते चले जाएंगे सब्जेक्ट के, तो आप उन्हीं उन्हीं सब्जेक्ट को उठाओगे, आपका दिल नहीं करेगा कि यार मैं और सब्जेक्ट कैसे उठाऊं, पेपर तो किसी और का है, तो फंस जाओगे आप। और फिर जब 18 तारीख, जब 12 तारीख को आपका पेपर खत्म होगा फिजिकल का, और then आपका जो शुरू होगा पेपर इको का, तब आपको ऐसा लगेगा यार एक महीने से ऊपर का टाइम हो गया, हमने तो इको को हाथ भी नहीं लगाया, कहाँ है किताबें, कहाँ है नोट्स, कैसे करें, कहाँ है पेपर, बहुत स्ट्रेस, बहुत टेंशन हो जाएगा।
और क्लास उस टेंशन से निकलना बड़ा मुश्किल है, फिर आपका दिल काम से बचेगा और कहेगा किसी तरीके से पेपर निकल जाए, फिर खुद को तसल्ली दे दोगे यार कौन सा इसके बेसिस पे एडमिशन होगा, CUET के बेसिस पे होगा एडमिशन तो, बट यार तुमने ट्वेल्थ ही अच्छे से नहीं किया तो CUET का सिलेबस तो ट्वेल्थ जैसा ही है, फिर आप वहां भी फंस जाओगे। तो इसीलिए क्लास ये 14 डेज में जो बता रहा हूं आपको डेफिनेटली अच्छे से फॉलो करना है, ठीक है। सबसे पहले इन 14 डे, 14 डेज में तुम्हें करना क्या है, मस्ट do. Accounts के लिए 8 दिन निकालो, इको के लिए 3 दिन, बीएसटी के लिए 3 दिन। ये मेरा ओपिनियन है, मेरा सजेशन है क्लास, अपने हिसाब से आप इन डेट्स को चेंज कर सकते हो। आपको लगता है मेरा अकाउंट्स अच्छा है तो आप बाकी दिन को दे सकते हो टाइम। और तुम्हें किसी भी तरीके से 8 दिन में पार्ट ए को 4 दिन दे दो, पार्ट बी को 2 दिन, पार्ट सी को 2 दिन, मतलब शेयर डिबेंचर एक दिन में हो जाएगा अगर सुबह से शाम तक अगर आप करते हो ना रिवीजन, आराम से हो जाएगा। मेरे वन शॉट से कर लो, लगभग एंड होने वाले हैं, ठीक है, या फिर आपने जैसे भी करना है वो कर लो। और हर चैप्टर के, एवरी चैप्टर के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस, हर एक चैप्टर के कुछ कुछ क्वेश्चंस, 4 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, या हर टॉपिक से दो दो क्वेश्चन में निकालोगे ना तो एवरी चैप्टर से लगभग 10 से 15 क्वेश्चन तुम्हें मिलेंगे ही मिलेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। उनकी प्रैक्टिस करो हर एक चैप्टर के, उनके क्लास एमसीक्यू भी है, फुल लेंथ टेस्ट भी आप एटलीस्ट एक एक बनाओ। इन 14 दिन के अंदर अकाउंट को बीएसटी का कम से कम इन फुल लेंथ टेस्ट एक एक जरूर बनाना, एक एक क्लास सैंपल पेपर आप जरूर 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 बनाना। अब कई बच्चे बोलेंगे सर क्या हम इको अकाउंट बीएसटी ही करें, बाकी सब्जेक्ट तो क्लास अगर आपके बाकी सब्जेक्ट के गैप 4-5 दिन के दे रहे हो तब आप उसको कर लेना। लाइक इंग्लिश के लिए मैंने बोला 7 दिन के लिए, तो या तो अभी से थोड़ा थोड़ा कर लो, आपकी मर्जी है, ये दोनों ऑप्शन बेस्ट है। अभी से थोड़ा थोड़ा करते चलो, 7 की जगह लास्ट में 4 दिन दे देना, 5 दिन दे देना, और या फिर आप क्या करो अभी कुछ मत करो, लास्ट के 7 दिन दबा के सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश पढ़ना। ये तुम्हारी मर्जी है, तुम्हारा ओपिनियन है। तो इसके लिए क्लास मैंने लास्ट वीडियो में भी एक बुक सजेस्ट की थी, एजुकार्ट की फाइनल रिवीजन की बुक। ये बुक स्पेशली डिजाइन ही ऐसा किया गया है, हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे रखे हैं, एवरी टॉपिक के क्लास एमसीक्यू, हर चीज जो इंपॉर्टेंट है। और सिर्फ अकाउंट का नहीं, अकाउंट इको बीएसटी और इंग्लिश का भी है। मार्क्स जो ब्रेकडाउन होते हैं, चार्ट वाइज समझा, time management, self assessment paper, हर एक चैप्टर वाइज का क्वेश्चन इसके अंदर दे रखा है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, वहां से क्या कर सकते हो, इन चारों सब्जेक्ट की प्रिपरेशन जो मैं ये बोल रहा हूं वो आप कर सकते हो नेक्स्ट 14 डेज के अंदर। कोई आपको लगता है चैप्टर आपको टफ लग रहा है तो यार उसको आप अभी स्किप कर दो, ठीक है यार बाद में देखेंगे, बट किसी भी तरीके से ना पढ़ने का बहाना मत बनाओ कि यार मुश्किल लग रहा है छोड़ दे, क्विट मत करो। इस टाइम जो भी मेहनत करोगे ना वैल्यू एडिशन है, ठीक है। अच्छा अब इको की बात करें, 3 दिन इको के लिए निकाल लो, जिसमें से आप 2 दिन मैक्रो या 1 दिन इंडियन, 1 दिन मैक्रो, 2 दिन इंडियन, तुम पे डिपेंड करेगा तुम्हारी कितनी प्रिपरेशन है और तुम उस हिसाब से इसके लिए काम करोगे। तीसरी चीज है क्लास बिजनेस स्टडीज 3 दिन, जिसमें से 1 से 6 चैप्टर तक आप डे 1 में कवर कर लो, 7, 8 और 11, 12 डे 2 में, और 9, 10 फाइनेंशियल मार्केट और फाइनेंशियल मैनेजमेंट स्पेशली निकाल लेना एक दिन उसके लिए। अगर आप चाहते हो नहीं सर मैं जो है डे एक दिन में अलग-अलग सब्जेक्ट उठाऊंगा, अकाउंट भी करूंगा, इको भी करूंगा, बीएसटी भी करूंगा, तो भी आप ऐसा कर सकते हो।
ये आप पे छोड़ दिया, आपकी मर्जी है। बट यार देखो, एक ना एक दिन तो ऐसा आएगा जहां पे आपको चार दिन अकाउंट्स कंटिन्यू पढ़ना पड़ेगा, तीन से चार दिन आपको इको कंटिन्यू पढ़ना पड़ेगा, छुट्टियां भी कम है इस बार एग्जामिनेशन के गैप में। तो अगर अभी तुमने सारा सिलेबस अच्छे से खत्म करके नहीं रखा तो हो जाएगी क्लास प्रॉब्लम एग्जाम गैप में, फिर दिक्कत आएगी आपको, specially in accounts. Eco BST में थोड़ा बहुत रट्टा मार के आप कर सकते हो चीज़ों को, ठीक है। अब क्वेश्चन पेपर भी आपको इवोल्यूशन बेस मिल रहा है आजकल, लेकिन अकाउंट्स में क्लास आप लास्ट टाइम पे रट्टा नहीं मार पाओगे, कॉन्सेप्ट्स को समझना पड़ेगा तभी सवाल बनेंगे। मैं तुम्हें कह दूंगा ये चार सवाल कर लो, इन चार में से एक आएगा, पक्की बात है, मैं कह दूंगा, बट उस एक को बनाने के लिए कॉन्सेप्ट तो आपको सीखना पड़ेगा ना। तो कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी होता है अकाउंट्स में। तो अभी से आप पॉजिटिव रहो, किसी भी तरीके से निराशा मत रखो। कोई टॉपिक, कोई चैप्टर टफ लग रहा है उसको छोड़ो, बाकी चीजों को कवर करो, बस खुद को डीमोटिवेट मत करो किसी भी तरीके से। जो हो गया, जो आपने खराब किया, जो आपने टाइम पास किया, वो जा चुका, आप उसे वापस नहीं ला सकते। सबसे बड़ी चीज है कि अगले दो हफ्ते, अब बोलोगे सर अब तो बहुत कम टाइम बचा है, ये ना करने वालों के बहाने हैं। कम समय बचा है, तुम्हारा दिमाग तुमसे बोलेगा, फिर तुम छोड़ के बैठ जाओगे, चलो यार मैं तो कुछ नहीं कर सकता, मैं क्या करूं, समय ही नहीं बचा है। लेकिन सच कह रहा हूं क्लास, मोटिवेट करने के लिए नहीं, ट्रूली अभी भी अगर आप 14 डेज तन मन धन से पढ़ लोगे ना, मैं 100% गारंटी दे सकता हूं कोई ताकत नहीं दुनिया की क्लास जो तुम्हें फेल कर दे, इतना और बोल रहा हूं। तो जिनका सिलेबस हो चुका है वो पूरा का पूरा सिलेबस रिवीजन करो, दो दो तीन तीन चैप्टर क्वेश्चन बनाओ, हर टॉपिक से हर चैप्टर से 10-15 क्वेश्चन बना के उसे खत्म करो। अगर आप लॉजिकली देखो, मैं बोल रहा हूँ फंडा चार चैप्टर चार दिन दे रहा हूँ आपको, ठीक है। दिन में इस टाइम कम से कम 8-9 घंटे तो पढ़ोगे, मिनिमम 24 में घंटे में से 8-10 घंटे तो कम से कम पढ़ोगे आप इस सिचुएशन में। तो अगर आप 4 दिन ले रहे हो तो एक दिन में fundamental goodwill change in PSR हो गया एक दिन के अंदर, दूसरे दिन में आपने एडमिशन रिटायरमेंट दोनों कर दिया, तीसरे दिन में आपने डेथ डिसोल्यूशन कर लिया। क्या आप एक दिन में एक चैप्टर भी नहीं करोगे? आज 14 दिन बचे हैं क्लास, कल को 4 दिन भी बचेंगे और फिर ऐसा दिन भी आएगा बस अगला पेपर उसी सब्जेक्ट का है। तो टाइम भरपूर है। अगर जिसने नहीं पढ़ा है ना वो भी डेथ और डिसोल्यूशन को वो दो दिन में आराम, एक दिन में आराम से कर लेगा। अगर तुमने नहीं भी पढ़ा है, तुम शुरू से भी पढ़ोगे तो भी बहुत सारी चीजें कवर हो जाएंगी। और इस टाइम तुम्हें सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाने हैं। मेरे वन शॉट्स आ रहे हैं डेली बेसिस पे, मैं डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ। आप खुद से पूछो आप अपने लिए कितनी मेहनत कर रहे हो, कितना टाइम आप स्नैपचैट, इंस्टाग्राम और अदर क्लास जगह आप वेस्ट कर रहे हो, स्कूल ट्यूशन में भागा दौड़ी में, तफरीबाजी में कितना टाइम खराब कर रहे हो, आप खुद से पूछो। तो यार ये तुम्हारे करियर का सवाल है, तुम्हारा करियर बनेगा। और अगर बाद में एक बार ये निकल गया ना पेपर, CUET भी खराब जाएगा ट्वेल्थ के साथ, और फिर बोलोगे मैं अगले साल कर लूंगा, अगले साल कर लूंगा, और कुछ भी नहीं कर पाओगे। अगले साल भी यही होगा, नया नया जोश होगा, मैं करूंगा, फिर कुछ नहीं, कंपार्टमेंट आएगी, बहुत बुरा हो जाएगा। मैं जाना नहीं चाहता उस टॉपिक पे, झिझोड़ दूंगा नहीं तुमको, तुमको बोलोगे यार बड़ी दिक्कत है। तो प्लीज आप सब अच्छे से 14 डेज जो हो गया सब छोड़ो, बी पॉजिटिव, अपना कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, क्या रिजल्ट आता है क्या नहीं, बस ये 14 दिन मुझे दिन रात सुबह दोपहरी पढ़ना ही पढ़ना है।
ठंड भी धीरे धीरे कम होती चली जा रही है नॉर्दर्न रीजन में। बाकी आप अगर इस टाइम नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे? आप बोर्ड के चौदह दिन पहले खुद से पूछो। सो मेरी रिक्वेस्ट है, ये एक फाइनल रिवीजन है, इसको इग्नोर किया तो 30 दिन का गैप आ जाएगा और उसके बाद जब क्लास 18 मार्च को इको का पेपर उठाओगे ना तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगा। तो आप एक काम और करना, ये सलाह है मेरी हर एक बच्चे को, वीडियो शेयर करना क्लास भले ही क्रॉप करके, कि अकाउंट इको बीएसटी का जो भी कंटेंट है, सिलेबस का कंटेंट, आपकी नोटबुक, आपकी बुक, उसको सेपरेट अपने घर में अलग अलग बना के रख लो, ताकि जब जैसे ही पेपर खत्म हो, आपका इको का पेपर आए ना, तो आपको मटेरियल ढूँढने में टेंशन ना हो, आपके पास सारी मटेरियल हो, हर चीज, जहां आपने टेस्ट सॉल्व किए, जहां आपने नोट्स बनाए, जहां डेट डाटा चार्ट लिखा है, चाहे आपके मोबाइल में है, चाहे क्लास प्रिंटेड मटेरियल है, एक जगह रखे रहो ताकि क्लास आप उससे प्रिपेयर करो। ये गलती लास्ट में बच्चे बहुत परेशान होते हैं, उन्हें मिलता ही नहीं अकाउंट्स का, इस चैप्टर का ये क्वेश्चन कहाँ सॉल्व हुआ है पता ही नहीं है भैया, कहाँ कॉपी में लिखा है, ढूंढते नहीं, स्कूल बंद, ट्यूशन बंद, कहीं भी बच्चों को मिलता ही नहीं है। सब रख के रखो अच्छे से कॉपी अरेंज करके, ये अकाउंट, ये इको, ये बीएसटी, तो अकाउंट का पेपर आएगा तो मैं उठाऊंगा, इको में ये, बीएसटी में ये, ठीक है। अब कुछ बातें हैं मेरी जो तुम्हें ध्यान रखना है। सबसे पहली बात क्लास की, टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट करना बंद करो और जो भी चीज़ तुम तुम्हें डिमोटिवेट कर रही है उसको खुद से अलग कर दो। ये चैप्टर मुझे परेशान करता है, कोई नहीं भाई बाकी चैप्टर पढ़ ले। अब ऐसा तो नहीं कि तुम्हें सारे चैप्टर परेशान कर रहे हैं, है ना। तो कोई भी चीज़ तुम्हें डिमोटिवेट करना उसको हटा दो, ठीक है भाई हम नहीं पढ़ेंगे इस चैप्टर, कोई बात नहीं, मैं 80 का पेपर नहीं, मैं 75 का पेपर समझ लूंगा, 5 नंबर मेरे नहीं आएंगे, 75 के पेपर की तैयारी करो, लेकिन छोड़ देना कायरता वाली बात है, वो मत करो। प्रॉपर स्लिप लो, टाइम वेस्ट ज़्यादा मत करो, रात को बहुत ज़्यादा फ़ोन मत चलाओ, क्लास होने से कम से कम आधे एक घंटा पहले फ़ोन छोड़ दो। प्रॉपर क्लास खुद को पॉजिटिव रखो, पानी ज़्यादा पीते रहो क्लास, हेल्दी डाइट लो इस टाइम पे, हो सके तो टहल टहल के सुबह मॉर्निंग में लर्न करा करो। आप दो दोस्त मिलके भी लर्न कर सकते हो, एक दूसरे को सुना सकते हो, एक दूसरे के साथ बैठ के टेबल चेयर पे पढ़ सकते हो। देखो यही टाइम है, अभी भी नहीं पढ़ा तुमसे बड़ा कोई बेवकूफ़ नहीं है। इस टाइम नहीं पढ़ोगे तो क्या फेल होने के बाद दोबारा पढ़ोगे या कंपार्ट रिजल्ट आने के बाद कंपार्टमेंट की तैयारी करोगे, खुद से पूछो। तो ये अगर जो नहीं समझ रहा क्लास फिर तो वो इंसान ही नहीं है मेरी नज़र में। तो सिर्फ और सिर्फ स्टडी, लिखो, पढ़ो, लर्न करो, एक दूसरे को सुनाओ। अकेले पढ़ रहे तो टेबल चले गए, आराम से बैठो, 1 से 2 घंटा कंटिन्यू पढ़ो, बीच में आधे घंटे का गैप लो, उस तब उस आधे घंटे गैप में करो ना तुम्हें जो भी करना है, रील देखनी है, रील बनानी है, स्नैपचैट अपलोड करना है, ये वो देखना है, इधर उधर का देखो ना, उस आधे घंटे में देखो। फिर उसके बाद लेकिन पढ़ना है आपने डिसिप्लिन से, तो डिसिप्लिन से चीजें करोगे ना तो मजा आएगा। अगर आप डिसिप्लिन से नहीं करोगे तो फिर कोई फायदा नहीं, आपने पूरा साल गुजार दिया। अब ये अगले साल के आपके पास 14 दिन बचे हैं, जस्ट 2 वीक्स कैसे निकल जाते हैं नहीं पता चलेगा आपको, निकल जाएगा सब। I know तुम्हारे पास बहुत सारे बहाने हैं, स्कूल में ये चल रहा है, वो चल रहा है, सर हटाओ इन सब, मुझे पता है ये सब चलेगा, तभी तो साल भर पढ़ाई का होता है। 14 दिन थोड़ी मिलते हैं पढ़ाई करने का, पूरा साल मिलता है आपको, इसलिए पूरा साल मिलता है। अगर आपको 14 दिन में पढ़नी है तो क्लास डीमेरिट्स के साथ ही पढ़ना पड़ेगा।
साल भर पढ़ते तो इस टाइम पे आराम से वाइवा दे के आते, सर ये वीडियो देखते ही नहीं आप, सर सब मेरा प्रिपेयर है, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर नहीं पढ़ा तो आप करना पड़ेगा ना, सॉल्यूशन पे फोकस करो। प्रॉब्लम की बात, प्रॉब्लम तो पता है मेरे को भी, वो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी प्रॉब्लम पे, सॉल्यूशन पे फोकस करो, रिवाइज करो ज्यादा से ज्यादा। मैंने जो दिन दिए ना उसमें रिवाइज करो, एक दिन उठा, एक दिन सुबह से शाम तक अगर पढ़ोगे ना 8 से 9 घंटा, यकीन मानो पूरी मैक्रो का रिवीजन कर डालोगे। 2 घंटे न्यूमेरिकल, बाकी 6 घंटे थ्योरी, 8 घंटे में रिवीजन हो जाएगा पूरा का पूरा। देखो वन शॉट मैंने पूरा का पूरा करा रखा है आपको। और एग्जाम से पहले भी मैं प्रॉमिस करता हूं तुम्हें इस बात को, एग्जाम से पहले तुम्हारा पूरा सिलेबस ए टू जेड फिर से रिवीजन करा दूंगा, लेकिन वो तभी मजा आएगा समझने में जब आपने अभी एक बार उसे करके छोड़ रखा होगा। बीच में 30 दिन गैप आएगा, उस गैप में सब भूल जाओगे, फिर मैं तुम्हें सारा कुछ करा दूंगा शुरू से एंड तक, सब हो जाएगा। अलग अलग चैप्टर मिक्स उठाओ, एक एडमिशन का, एक रिटायरमेंट का, एक डेथ का, एक क्लास पार्टनरशिप का, इस तरीके से। तो ध्यान रखना क्लास, एक सेपरेट नोटबुक मैंने बताई दी आपको बना के रखना है। और प्लीज़ लास्ट 14 डेज सीरियस हो जाओ, किसी भी प्रकार का टाइम वेस्ट मत करो। जिसके साथ भी तुम टाइम वेस्ट कर रहे हो उसका भी भविष्य खराब होगा और तुम्हारा भी। तो प्लीज़ आप लास्ट में मेहनत कर लो, फिर जब पेपर हो जाए ना, एक हफ्ता 10 दिन, दिन भर सुबह से रात तक फ़ोन में आके घुसाए रखना, घूमते फिरते रहना, कॉल चैटिंग व्हाट्सएप इंस्टा जो भी रील्स जो भी तुम करते हो, whatever you are doing, exam के बाद दब्बा के कर लेना। कसम से ना मैं रोकूंगा ना तुम्हारे घर वाले रोकेंगे, कोई नहीं रोकेगा। और रिजल्ट आएगा तो खुशी भी होगी। सोचो टेंशन रहेगी रिजल्ट की, क्या होगा क्या होगा, पता है मैं अब तो फेल हूँ, रिजल्ट आ जाएगा, पता पड़ जाएगा सबको। वो टेंशन वो दर्द क्यों झेलना है यार, मेहनत कर लो ना, यही तो लाइफ है, कब तक कायरता दिखाओगे। तो देखो टाइम टेबल क्लास मैंने अपने हिसाब से सोचा है। सुबह अगर आप 2 घंटा लर्न कर लेते हो इको बीएसटी, शाम को आ, सुबह 2 घंटा आप क्लास अकाउंट्स भी दे देते हो, बीच में 2 घंटे गैप देके, फिर 3 घंटा शाम को इको, ये 3 घंटे में गैप ले लेना, 10-15 मिनट का बीच में आधे घंटे गैप भी ले लेना। इको बीएसटी को लिखो जो आपने लर्न किया, और रात को 2 घंटे अकाउंट्स बनाओ, ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे सो जाओ, दोबारा साढ़े पाँच छः तक उठ जाओ किसी कीमत पे। तो ये एक स्टैंडर्ड टाइम है, वो भी जब आप मिक्स सब्जेक्ट बना रहे हो। अगर आप एक सब्जेक्ट ही बनाते हो तो आप इस तरीके से भी रोज 8 से 9 घंटा मिनिमम, मिनिमम है ये, मिनिमम, मैक्सिमम नहीं है, मैक्सिमम तो 12 घंटा है, 12 घंटा मैक्सिमम है, बट मिनिमम 8 से 9 घंटा रोज तुम पढ़ाई करो। ये 14 डेज यकीन मानना सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी तुम्हारी, ठीक है। बाकी अगर आपको लग रहा है इको मैथ्स भी करना है तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको भी चूज कर सकते हो। तो ये मेरा फाइनल STRATEGY का वीडियो है क्लास BOARD EXAM होने से पहले। मैं हर महीने 2 महीने लेफ्ट 3 महीने लेफ्ट करता था, आज सिर्फ 14 दिन बचे हैं। और मैं भी अगली बार जब STRATEGY की वीडियो आए तो क्लास सीधा इको के 4 दिन में कैसे हम करेंगे उसकी वीडियो आए। तो प्लीज़ इसे अच्छे से कर लेना। मेरी तरफ से बेस्ट विशेष आप सबको। I hope ये LAST 14 DAYS आप कायर नहीं बनोगे, मेहनत करोगे, स्ट्रगल करोगे, जो भी तुम्हारे बस की है, जो भी कैपेबिलिटी है, तुम्हारी एबिलिटी है, उसके अकॉर्डिंग क्लास आप हार्डवर्क करोगे। और इन 14 डेज में सारी चीजें भूल जाओ, बस मेहनत करो, रिजल्ट की चिंता मत करो, समय कम है ज्यादा है कुछ मत सोचो, बस मुझे 14 दिन काम करना है, सुनील सर ने बोला है, अगर दिल से इज्जत करते हो तो ये काम करना। और इस वीडियो को अपने एक एक दोस्तों तक पहुंचाना। इस टाइम तुम्हारे पेरेंट्स, तुम्हारे टीचर्स, हर कोई तुम्हारे सपोर्ट में खड़ा हुआ है, तुम अकेले नहीं हो। मेहनत करेंगे और फोड़ेंगे बोर्ड को और साथ में CUET को भी। Till then take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।